अगर आप डीआईए के सबसे बेहतरीन स्नाइपर्स में से एक हैं और आप ये काम छोड़ना चाहते हैं तो यकीन मानिए डीआईए आपको कभी जाने ही नहीं देगा, चाहे उसके लिए उसे किसी भी हद तक क्यों ना जाना पड़े। Hollywoodsimplified लाया है दुनिया की पहली 120 एफपीएस में बनी action thriller movie Gemini Man. काफ़ी बेहतरीन होने के बावजूद भी इस मूवी की आईएमडीबी पर 5.7 रेटिंग है। मूवी की स्टार कास्ट में है Will Smith as Henry Brogan, Mary Winstead as Danny, Clive Owen as Clay Verris, Benedict Wong as Baron और Linda Emond as a DIA director Lassiter. ये कहानी marine scout sniper Henry Brogan की है, जो डीआईए के लिए असैसिनेशन करता है। मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि हेनरी एक मिशन पर है, जिसमें हेनरी को एक चलती ट्रेन में मीलों दूर से एक टेररिस्ट को मारना होता है। लेकिन हेनरी जैसे ही गोली चलाने वाला होता है, तभी हेनरी का खबरी, जो पहले से ही ट्रेन में मौजूद है, वो टारगेट के पास एक छोटी बच्ची आ जाने की वजह से हेनरी को रुकने के लिए बोलता है, जिस वजह से हेनरी ट्रेन के टनल में घुस जाने से ठीक पहले गोली चलाता है और गोली टारगेट के सिर के बजाय गर्दन से गुजरती हुई टारगेट को ढेर कर देती है। इस मिशन के बाद हेनरी से उसके घर पर उसका हैंडलर, जिसका नाम डेल होता है, वो मिलने आता है। तब हेनरी उसे अपने दिल की बात बताता है कि वो लोगों को मारते मारते अब इस जिंदगी से ऊब चुका है और वो अब इस असैसिनेशन के काम से रिटायर होना चाहता है और ये हेनरी का फाइनल डिसीजन है। कुछ समय के बाद Henry Buttermilk marine boat yard से वहाँ की डेप्यूटी मैनेजर, जिसका नाम डैनी होता है, उससे बोट किराए पर लेकर अपने पुराने दोस्त की यॉट पर उससे मिलने जाता है। इस दोस्त का नाम जैक होता है। वो हेनरी को ये बताता है कि डीआईए ने हेनरी के साथ धोखा किया है, क्योंकि डीआईए के कहने पर जिस आदमी को हेनरी ने मारा है वो कोई टेररिस्ट नहीं बल्कि एक मोलिकुलर बायोलॉजिस्ट था जिसका नाम डोरमो होता है। और इस सब बात की जानकारी जैक को अपने एक रशियन फ्रेंड यूरी से मिली है। हेनरी के सबूत मांगने पर जैक हेनरी की यूरी से एक मीटिंग फिक्स करा देता है, जो कि फिलहाल हंगरी में रहता है। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि डीआईए द्वारा हेनरी पर 24 घंटे निगरानी रखी जा रही है, जिस वजह से डीआईए अब ये जान गया है कि हेनरी को उनके द्वारा किए गए धोखे की खबर लग चुकी है, जिस वजह से डीआईए की डायरेक्टर, जिसका नाम लेसिटर होता है, हेनरी को मारना चाहती है, जिसके लिए क्लेवेरिस नाम का एक आदमी, जो एक बेहतरीन प्राइवेट मिलिट्री जिसका कोड नेम जेमिनाई है, उसका हेड होता है, वो हेनरी को मारने के लिए लेसिटर से परमिशन मांगता है, लेकिन लेसिटर उसे कुछ भी करने से मना कर देती है। जैक से मिलने के बाद वापस आते समय हेनरी को अपनी बोट में ट्रांसमीटर मिलता है, जिस वजह से उसे डैनी पर शक होता है और वो ये पता लगा ही लेता है कि डीआईए ने ही डैनी को उस पर नजर रखने के लिए भेजा है। इसके बाद हेनरी डैनी को डिनर के लिए ऑफर करता है, जिसके लिए वो एक रेस्टोरेंट में मिलते हैं, जहां डैनी हेनरी से ये पूछती है कि वो रिटायर क्यों होना चाहता है। तो हेनरी उसको कोई सीधा साधा जवाब नहीं देता और उसको बोल देता है कि वो अपने आप को जानना चाहता है। डिनर के बाद वो दोनों अपने घर चले जाते हैं। अब रात के समय डीआईए हेनरी को मारने के लिए उसके घर पर अटैक करते हैं, लेकिन सिक्योरिटी सिस्टम में ब्रीच हो जाने की वजह से हेनरी को अलर्ट मिल जाता है और उसकी नींद खुल जाती है।
जिसके बाद जैक हेनरी को फोन करता है, पर डीआईए ने जैक और उसकी गर्लफ्रेंड को पहले ही उसकी यॉट पर मार दिया है। यहाँ से निकलकर जैक डैनी से मिलता है, जो अपने घर पर इस सबसे बेखबर सो रही होती है। ये देखकर हेनरी समझ जाता है कि डीआईए का नेक्स्ट टारगेट अब डैनी ही हो सकती है। जिसके बाद वो दोनों यहाँ से निकलने के लिए बोट यार्ड पहुंचते हैं, जहाँ डीआईए का एक एजेंट डैनी पर हमला कर देता है, पर डैनी उसको नॉकआउट कर देती है और ये पता लगाने में कामयाब रहती है कि उन दोनों पर जानलेवा हमला करवाने वाला कोई और नहीं बल्कि उन्हीं की एजेंसी की डायरेक्टर लेसिटर है। अब इन दोनों को अपनी एजेंसी के लोगों से ही खतरा है, जिसके लिए हेनरी और डैनी हेनरी के पुराने दोस्त जिसका नाम बैरन है उसकी मदद से कोलंबिया निकलने में कामयाब रहते हैं। कोलंबिया पहुंचकर हेनरी अपने पुराने हैंडलर डेल को कॉल करता है तो उसे ये पता चलता है कि उन दोनों पर हमला लेसिटर और क्लेवेरिस के कहने पर ही कराया गया है। और साथ ही ये भी पता चलता है कि हेनरी ने जिसको चलती ट्रेन में शूट किया था वो कोई टेररिस्ट नहीं बल्कि मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट डोरमोई था और वो क्ले के प्रोजेक्ट जेमिनाई पर काम कर रहा था। हेनरी को कोलंबिया में ही मारने के लिए क्ले अपना बेहतरीन असैसिन भेजता है, जिससे लड़ते हुए हेनरी को ये रियलाइज होता है कि वो असैसिन बिल्कुल उसी के ही जैसा है, ना कि सिर्फ शक्ल और सूरत से बल्कि उसका फाइट करने का तौर तरीका भी बिल्कुल हेनरी के ही जैसा है और वो असैसिन हेनरी को जमकर धोता है। पर जैसे ही कोलंबिया पुलिस फाइट सीन पर आती है वो असैसिन वहां से गायब हो जाता है। अब कोलंबियन पुलिस हेनरी को गिरफ्तार करके जेल में डाल देती है, लेकिन डैनी उसको जेल में से निकालने में कामयाब रहती है। हेनरी के दिमाग में काफी सवाल हैं, जिनके जवाब ढूंढने के लिए वो जैक के रशियन फ्रेंड यूरी उससे मिलने के लिए हंगरी के लिए रवाना होता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि वो असैसिन क्ले का एडॉप्टेड सन है जिसका नाम जूनियर है। जूनियर हेनरी से खुद की सिमिलैरिटीज को लेकर काफी क्यूरियस है, लेकिन क्ले जूनियर को फालतू की बातों पर ध्यान न देने और हंगरी पहुंचकर मिशन को पूरा करने का ऑर्डर देता है। हंगरी पहुंचने के बाद जहां हेनरी एक और यूरी से मिलने का प्लान बनाता है, वहीं दूसरी ओर डैनी एक डीएनए लैब में टेस्टिंग के लिए हेनरी का ब्लड और जूनियर के बालों का सैंपल देती है, जिसमें यह रिवील होता है कि जूनियर हेनरी का बेटा नहीं बल्कि उसका क्लोन है, जिससे कहानी और ज्यादा उलझ जाती है। अब प्लान के मुताबिक हेनरी वाडुनियार्ड होटल में यूरी से मिलता है, जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट डोरमोव को पहले से जानता था। डोरमोव क्लेवेरिस के लिए ह्यूमन क्लोनिंग प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था, जिसके चलते डोरमोव ने एक ऐसा फॉर्मूला बनाने में कामयाबी हासिल कर ली थी जिससे वो ऐसे क्लोन बना सकता था जो बिना दर्द और इमोशन के सिर्फ ऑर्डर फॉलो कर सके। पर यह फॉर्मूला वो रशिया में लाना चाहता था, जिस वजह से क्लेवेरिस ने उसे हेनरी से मरवा दिया। जूनियर को क्ले के नापाक इरादों से दूर रखने के लिए और डैनी को वापस यूएस सही सलामत भेजने के लिए हेनरी डीआईए के डायरेक्टर लेसिटर को फोन कर कर उस पर दबाव बनाता है, जिसके बाद वो डैनी को वापस लाने के लिए जूनियर को भेज देती है। रात के समय डैनी को होटल कोर्टयार्ड से रिसीव करने के बाद जूनियर डैनी से हेनरी को कॉल कराता है और हेनरी को ये वार्न करता है कि अगर वो 12 मिनट के अंदर कैटाकोम नहीं आया तो वो डैनी को मार देगा। दोस्तों, कैटाकोम यूरोप में बने हुए अंडरग्राउंड सिमेट्री को बोलते हैं, जहां जूनियर हेनरी को मारने के लिए बारूद का जाल बिछाता है। पर डैनी एक ब्लूटूथ डिवाइस की मदद से, जो कि उसकी दांत में छिपाया हुआ होता है, उसकी मदद से हेनरी को पूरे ट्रैप के बारे में अवेयर कर देती है। हेनरी चुपके से कैटाकॉम्ब में एंट्री करके जूनियर की गन छीन कर उसे गन पॉइंट पर ले लेता है और जूनियर को ये समझाने की कोशिश करता है कि वो हेनरी का ही क्लोन है और क्ले उसका इस्तेमाल कर रहा है लोगों को मारने के लिए। ये सुनकर जूनियर भड़क जाता है और दोनों के बीच जमकर फाइट होती है, जिसमें हेनरी को बचाने के लिए डैनी जूनियर के कंधे पर शूट करती है तो वह हेनरी को छोड़कर वापस जेमिनाई लौट जाता है। पर हेनरी द्वारा बोले गए शब्द अभी भी जूनियर को डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो वो क्ले से इस सब के बारे में बात करता है और ये भी पूछता है कि हेनरी को मारने के लिए उसे ही क्यों भेजा गया, जबकि जेमिनाई में और भी बेहतरीन शूटर्स हैं। लेकिन क्ले उससे बोलता है कि अगर तुम्हें सबसे बेहतर बनना है तो हेनरी को तुम्हें ही मारना होगा। जेमिनाई से निकलकर जूनियर हेनरी पर बी पॉइजन वाली डार्ट शूट करता है, जिससे हेनरी की सांसें अटकने लगती हैं। ये देखकर जूनियर को हेनरी द्वारा बताई गई क्लोन वाली बात पर यकीन आ जाता है, क्योंकि उसे भी बी पॉइजन से वैसी ही एलर्जी होती है। अब जूनियर को हेनरी की बातों पर भरोसा हो जाता है, जिस वजह से वो क्ले को रोकने के लिए इन सब के साथ निकल पड़ता है। सफर के दौरान हेनरी जूनियर को एक बेहतरीन इंसान बनने की सलाह देता है। शहर में घुसते ही क्ले की आर्मी उन पर हमला कर देती है, जिसमें बैरन मारा जाता है। जहां एक ओर हेनरी और डैनी पर जेमिनाई सोल्जर गोलियां बरसा रहे हैं, वहीं दूसरी ओर जूनियर अपने फादर क्ले को यह सब रोकने के लिए कहता है, जिस वजह से उनके बीच लड़ाई हो जाती है। जेमिनाई सोल्जर्स की टुकड़ी को मारने के बाद हेनरी, डैनी और जूनियर का सामना होता है एक ऐसे जेमिनाई सोल्जर से जो स्पेशल बॉडी आर्मर से लैस है, पर काफी शूट करने के बाद वो उसे घायल करने में कामयाब रहते हैं। पर जब हेनरी उसका हेलमेट उतारता है तो वो देखता है कि वो हेनरी का ही एक और क्लोन है, जिसमें से इमोशन और दर्द निकाल दिया गया है। क्ले अपनी हार को जस्टिफाई करने के लिए जूनियर से कहता है कि वो हेनरी के क्लोन बनाकर एक ऐसी फौज तैयार करना चाहता था जो सिर्फ जीतने के लिए लड़े। क्ले की ये बातें सुनकर जूनियर उस पर गन तान देता है, पर हेनरी उसे ऐसा करने से रोकता है और खुद क्ले पर गोली चलाकर उसे मार देता है। इसके बाद हेनरी अपने पुराने हैंडलर डेल से एक बार में मिलता है, जो हेनरी को ये बताता है कि क्ले की सारी लैब्स बंद कर दी गई हैं और जूनियर के अलावा कोई भी क्लोन जिंदा नहीं है। फाइनली हेनरी अब रिटायर हो सकता है, पर उससे पहले वो जूनियर के लिए नई आइडेंटिटी बनवाता है और साथ ही उसको कॉलेज में एनरोल भी करता है ताकि वो अपने लिए एक बेहतर भविष्य चुन सके। दोस्तों, इस मूवी को बनाने के लिए 20 साल का लंबा समय लगा। इस मूवी में जूनियर का किरदार विल स्मिथ ने खुद वीएफएक्स की मदद से फिल्माया है। अगर आपको मेरे द्वारा किया गया काम पसंद आया है, चैनल को Like Share Subscribe करना ना भूलें, ताकि Hollywoodsimplified फ्यूचर में आपके लिए और भी बेहतरीन मूवीज़ की explanation हिंदी में लाता रहे।